इस वीडियो में हम बात करेंगे ctet और UPTET के विषय में। इसके रिगार्डिंग मेरे पास बहुत सारे मैसेज आ रहे थे, आप लोगों की बहुत सारी क्वेरीज है, उन सभी को इस वीडियो में हम देखेंगे और ctet का जो एडमिट कार्ड है उससे रिलेटेड भी हम देखेंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मधु मलिक और स्वागत है आपका Aim With Madhu पर। तो चलिए देखते हैं क्या मुद्दा है UPTET और ctet को लेकर। UPTET रद्द होने के बाद एक और बड़ी टेंशन में परीक्षार्थी अब सता रहा है इस बात का डर, योगी सरकार से लगा रहे हैं गुहार। तो वो क्या डर है ये हम देखेंगे, आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे। अब मुद्दा ये है कि जो आपका ctet का एग्ज़ाम होने वाला है जो 16 दिसंबर से 13 जनवरी के बीच होगा। अभी तक आपका जो ctet का एग्ज़ाम होता था वो होता था ऑफलाइन मोड में, जिसमें आप O M R sheet fill करते थे। लेकिन इस बार से आपका ctet का एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन मोड में और ये 16 दिसंबर से 13 जनवरी के बीच होगा, अलग अलग शिफ्ट्स में होगा, अलग अलग दिनों में। तो अब जो आपका UPTET का एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, जो अभी 28 नवंबर को आपका एग्ज़ाम होना था UPTET का, वो कैंसिल हुआ है। उसकी जो नई डेट आई है वो आई है 26 दिसंबर। कौन सी डेट आई है? नई डेट आई है 26 दिसंबर की और इसी बीच आपका ctet का एग्ज़ाम भी होने वाला है। तो इसे लेकर जो कैंडिडेट्स हैं उनको बहुत परेशानी हो रही है कि अभी एडमिट कार्ड भी ctet ने अपने अभी रिलीज़ नहीं किए हैं कि अगर उनका जो एग्ज़ाम है UPTET का और ctet का एक ही दिन पड़ जाए तो अब वो क्या करें। अगर मैं एडमिट कार्ड की बात करूं, आपका ctet का एडमिट कार्ड भी दिसंबर के फर्स्ट वीक में ही आ जाएगा। अभी फर्स्ट वीक स्टार्ट हो चुका है दिसंबर का, तो ctet का जो एडमिट कार्ड है वो फर्स्ट वीक में ही जारी हो जाएगा और उससे आपको पता चल जाएगा कि कौन सी डेट को आपका एग्ज़ाम होने वाला है, क्योंकि ctet का एग्ज़ाम 16 दिसंबर से अब तेईस तेरह जनवरी तक चलेगा, ऑनलाइन मोड में होगा। परीक्षा रद्द होने के बाद UPTET की सभी परीक्षार्थी की टेंशन अभी ख़त्म नहीं हुई। अब उन्हें ctet से UPTET की डेट क्लैश होने का डर सता रहा है। दरअसल शिक्षक बनना चाह रहे बहुत से अभ्यर्थी जिन्होंने UPTET और केंद्रीय शिक्षा पात्रता परीक्षा यानी कि ctet दोनों के फॉर्म भरे हैं। 28 नवंबर को UPTET परीक्षा रद्द होने के बाद यूपी सरकार ने कहा है कि जो एग्ज़ाम का आयोजन है वो फिर से एक माह के भीतर होगा। एग्ज़ाम डेट आपकी घोषित हो चुकी है। कौन सी एग्ज़ाम डेट आई है? 26 दिसंबर। और आपका जो ctet की परीक्षा है वो 16 दिसंबर से शुरू हो रही है।
तो इसने कैंडिडेट्स के सामने एक बहुत बड़ी समस्या पैदा कर दी है, क्योंकि उन्होंने CTET और UPTET दोनों के लिए आवेदन किया है। कई अभ्यर्थी सोशल मीडिया पर यूपी सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि UPTET की नई तिथि CTET को देखकर तय की जाए, यह उनके भविष्य का सवाल है। आपको बता दें कि जो CTET की परीक्षा पास करते हैं कैंडिडेट, वो देश भर के जैसे केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, आर्मी स्कूल में शिक्षकों के पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं। CTET का उत्तीर्ण होना केंद्रीय सरकारी शिक्षक कार्य के लिए न्यूनतम पात्रता है। इसके अलावा CTET प्रमाण पत्र रखने वाले अभ्यर्थी कुछ राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में भी शिक्षक की नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं, जबकि UPTET पास अभ्यर्थी यूपी सरकार के स्कूल में शिक्षक भर्ती निकलने पर आवेदन कर सकते हैं। तो अब मुद्दा ये है कि जो आपका एग्ज़ाम होना है, अगर बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हो सकते हैं जिनका एग्ज़ाम CTET का 26 दिसंबर को ही पड़े, तो इसके लिए उनके सामने एक ये समस्या खड़ी हो गई कि UPTET का भी एग्ज़ाम दे या CTET का एग्ज़ाम दे। अगर ऐसा होता है, सेलेक्ट तो आपको करना है कि आपको कौन सा एग्ज़ाम देना है, किसकी, किस एग्ज़ाम की आपकी तैयारी अच्छी है। लेकिन अगर आप दोनों ही एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी आपको CTET का एग्ज़ाम देना चाहिए, क्योंकि CTET का एग्ज़ाम अगर आप देते हैं उससे आप यूपी में भी पात्र हो जाएंगे जब भर्ती आएगी। और केंद्रीय विद्यालय का भर सकते हैं आप फॉर्म, डीएसएसबी के अगर फॉर्म आते हैं वो आप भर सकते हैं। लेकिन अगर आप UPTET देते हैं तो केवल आप यूपी में ही पात्र होंगे। तो अगर आपकी तैयारी अच्छी है और आपका एग्ज़ाम क्लैश होता है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप CTET का एग्ज़ाम दें। ये सेंट्रल लेवल का एग्ज़ाम है, इससे आप सभी स्टेट में जो फॉर्म आते हैं टीचिंग के वो भर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ।